How to set keyboard text auto correction setting in any Redmi Note series. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है कीबोर्ड के टेक्स्ट ऑटो करेक्शन को इनेबल डिसेबल कैसे कर सकते हैं या फिर सेट कहाँ से कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको यही चीज़ शो करके बताने वाला हूँ। तो अगर आपको भी जानना है तो वीडियो को पूरा ज़रूर से देख लीजिएगा, ठीक है। वीडियो देखने के बाद आपको पता चल जाएगा कि कहाँ पर ये सेटिंग छुपा हुआ है और कहाँ पे जाके आपको टेक्स्ट, अ, यहाँ पर जो करेक्शन करते हैं, ठीक है, टेक्स्ट ऑटो करेक्शन, उसको आप कहाँ से सेट कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक जरूर से कर लेना। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें जाना है, अ, अपने कीबोर्ड पर। तो कीबोर्ड दोस्तों मैसेजिंग से आप ओपन कर सकते हैं, न्यू मैसेज ही ले लीजिए। तो अभी दोस्तों आपको यहाँ पे गियर आइकॉन दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो उस गियर आइकॉन पे आपको क्लिक करना है, इस वाले ऑप्शन पे नंबर फाइव के ऊपर में, उसमें क्लिक करना है गियर आइकॉन पे और आपका सेटिंग ओपन हो जाएगा। अभी नेक्स्ट पे आपको मिलेगा टेक्स्ट करेक्शन। तो टेक्स्ट करेक्शन जो है दोस्तों आप यहाँ से ऑन कर सकते हैं। ऑटो करेक्शन को ऑन कर दीजिए, सो सजेशन स्ट्रिप ऑन कर दीजिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम सेटिंग क्या कर रहे हैं, हम टेक्स्ट ऑटो करेक्शन कर रहे हैं, तो आपको नीचे पे ही करना है, ठीक है। ऊपर वाला सेटिंग जो है आप जितना देख रहे हैं उतना इनेबल कर दीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको मिलेगा करेक्शन सेटिंग, जिसमें आप ऑटो करेक्शन सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस वाले ऑप्शन को, तो इस बटन को इनेबल कर दे, आपका ऑटो करेक्शन सेटिंग ऑन हो जाएगा। अगर आपको नहीं चाहिए तो आप यहाँ से बंद भी कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपको चाहिए तो इसको आप ऑन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इसके रिलेटेड ही आपको नीचे में और भी सेटिंग्स मिल जाएगा। तो अगर आपको कोई सेटिंग करना है, जैसे कि undo auto correct on back space, auto space after punctuations, auto capitalizations, double space, तो आपको अगर यह सब सेटिंग चाहिए इनेबल करके यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है ऑटो करेक्शन सेटिंग को यहाँ पर कर सकते हैं अपने डिवाइस पर। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब करके जाए। Thanks for watching.